Hello guys, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग LNMU part third history honours का Paper-5 का क्वेश्चन पेपर का रिव्यू करने वाले हैं जो 2023 के एग्जाम में पूछा गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले आप यहाँ पे देख लीजिए, answer any 5 question in which question number 1 is compulsory. यहाँ से आपको किसी 5 क्वेश्चंस का आंसर देना है जिसमें क्वेश्चन नंबर 1 जो है, जितने ऑब्जेक्टिव्स हैं वो कंपलसरी है, और एक ऑब्जेक्टिव जो है आपका वो 2 मार्क्स का होता है, और 10 ऑब्जेक्टिव्स पूछा जाता है तो ऑब्जेक्टिव्स आपका 20 मार्क्स का होता है। तो चलिए हम देख लेते हैं। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, who is the author of Tarikh, Tarikh e Shershahi. तो इसका जो राइट आंसर है, तारीख ए शेरशाही के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इसका राइट आंसर हो जाएगा अब्बास खां सारवानी। सेकंड क्वेश्चन पूछा गया था, battle of Khanwa was fought in the year. Khanwa का युद्ध लड़ा गया था, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड इन 1527, 1527 ईस्वी में। थर्ड क्वेश्चन पूछा गया है, अकबर एस्टैब्लिश्ड इबादत खाना एट। अकबर ने इबादत खाना का स्थापना किया था, तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा फतेहपुर सीकरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, Mahjarnama was promulgated by Akbar in. Mahjarnama की घोषणा अकबर द्वारा किया गया था, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट 1579, 1579 ईस्वी में। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है, the jizya was reimposed by Aurangzeb in year. Aurangzeb के द्वारा जजिया कर पुनः लगाया गया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट 1679, 1679 में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, who built a new capital Din Panah in Delhi. Delhi में किसने दीन पनाह नाम, नाम, नामक एक नई राजधानी को बना, बनाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, इसका राइट आंसर हो जाएगा हुमायूं। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया, Moti Masjid in the Red Fort Delhi was build by. Delhi के लाल किला, लाल किले मोती मस्जिद का निर्माण, किया गया, निर्माण कराया था, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका थर्ड, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड औरंगजेब। अगला क्वेश्चन पूछा गया, which Mughal emperor has expressed his deep interest in painting in his autobiography. किस मुगल बादशाह ने चित्रों में अपनी गहरी रुचि को अपनी आत्मकथा में व्यक्त किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, इसका राइट आंसर हो जाएगा जहांगीर। अगला क्वेश्चन पूछा गया, who composed the Bijak. Bijak की रचना किसने की? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर 4 कबीर ने।
और लास्ट जो ऑब्जेक्टिव पूछा गया, who translated Yoga Vasishtha into into Persian, Yoga Vasishtha का फारसी में अनुवाद किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट दारा शिकोह। और यहाँ से आपका सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछा गया है और किसी चार सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन का आंसर देना होता है और एक क्वेश्चन जो है आपका वो ट्वेंटी मार्क्स का होता है। तो चलिए देख लेते हैं कि कौन कौन सा क्वेश्चन पूछा गया। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन पूछा गया है analyse the evolution of Akbar policy of सुल सुलह ए कुल। अकबर के सुलह ए कुल नीति की नीति के विकास का विश्लेषण कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, did Sher Shah bring out innovations in the field of administration and land revenue? क्या शेरशाह ने प्रशासन एवं भू राजस्व के क्षेत्र में नवीन प्रयोग किए? नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है, write a note on the Mansabdari system. Mansabdari व्यवस्था पर एक निबंध लिखें। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, discuss the religious policy of Aurangzeb. Aurangzeb की धार्मिक नीति की विवेचना करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, discuss the organisation of internal trade and commerce during Mughal period. मुगलकालीन भारत में आंतरिक व्यापार एवं वाणिज्य के संगठन की विवेचना करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, discuss the political, social and ideological background to the rise of Maratha under Shivaji. Shivaji के अधीन मराठों के उत्कर्ष की राजनीतिक, सामाजिक एवं वैचारिक पृष्ठभूमि की चर्चा कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, analyse various factors responsible for the decline of Mughal empire. Mughal साम्राज्य के पतन के जिम्मेदार कारकों का विश्लेषण कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, trace the growth of Persian language and literature during the Mughal period. Mughal काल में मुगल काल में फारसी भाषा एवं साहित्य के विकास को चिन्हित कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, give an account of the development of architecture during the Mughal period. Mughal काल में स्थापत्य कला के विकास का एक विवरण प्रस्तुत करें। और लास्ट क्वेश्चन पूछा गया, discuss the agrarian structure during Mughal period. Mughal काल में कृषक संरचना की विवेचना करें। और यही क्वेश्चन पूछा गया है। I hope you enjoy the lesson. If you like the video do subscribe my channel and press the bell icon so that you never miss an update. Thanks for watching.